सो हेलो गाइज कैसे है आप सब दोस्तो आज के इस वीडियो में बात करने वाले है नेरबाइ सेर के बारे में कि नेरबाइ सेर ओप्सेन क्या है इसको आप किस तरह से अपने मुबाइल में इस्तमाल कर सकते हूँ दोस्तो नेरबाइ सेर गुगेल दुआरा प्रोवाइड किया हुआ एक ओप्सन है जिसके साहरे आप किसी भी फाइल को किसी भी वीडियो आडियो को एक मुबाइल से दूसरे मुबाइल में ट्रांसफर कर सकते हूँ दोस्तो ये नेरबाइ सेर आपको हर किसी एर्रोइड डिवाइस में देखने को मिल जाएगा तो इसका आप इस्तमाल कैसे कर सकती हो आज इस वीडियो में आपको टोटली एक्स्प्लेन करने वाला हूँ तो वीडियो को एकदम सूर से लेकर लाश तक देखते रहे और गाइस आप अभी किसी थर्ड पार्टी एप्लिकेशन का इस्तमाल कर रहे होंगे किसी फाइल को वीडियो को और अडियो को ट्रांसफर करने के लिए तो guys आपको जो third party application है उसे अपने mobile से uninstall कर देना है क्योंकि guys third party application secure नहीं भी हो सकता है तो उसे आपको uninstall कर देना है और अभी से आपको इस्तमाल करना है nearby share इससे आप आसानी से किसी भी file को share कर सकते हो एक mobile से दूसरे mobile में और ये हर किसी Android device में आपको देखने को मिल जाता है तो इसको जानने के लिए चले चलते हैं mobile के screen में सब कुछ वहाँ पर आपको बताने वाले है तो वीडियो को ध्यान से देखते रहिए और गाइस चैनल पर नई हो तो सबस्क्राइब ज़रू से कर लिजिए और बेल के आइकन को प्रेस कर दिए ताकि हमारे सभी YouTube वीडियो का notification आपको सबसे पहले मिल सके तो चले चलते हैं mobile के screen में सो गाइस अभी हम आ चुके हैं अपने mobile के screen में और अभी हम बताने वाले हैं कि nearby share option को आप कैसे file को transfer करने के लिए इस्तमाल कर सकते हो तो उसके लिए सबसे पहले आपको अपने mobile के settings को open कर लेना है और mobile के settings को open कर लेने के बाद आपको यहाँ पर एक option को ढूणना है यह option हर किसी के mobile में आपको देखने को मिल जाएगा तो यह है Google तो आपको Google को open कर लेना है Google को open कर लेने के बाद आपको थोड़ा सा नीचे की और आना है तो आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा device connections तो आपको device connections के उपर click करना है device connections के उपर click करने के बाद आपको यहाँ पर click करना है nearby share इसके बाद आपको यहाँ पर एक option को on करके रखना है यहाँ पर जो button दिया हुआ है guys यह जो button दिया हुआ है आपको इसे on करके रखना है यह आपके mobile में on हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता है तो आपको on कर देना है इस तरह से तो इसे on करने के बाद आपको कुछ भी नहीं करना है आपको back आ जाना है और आप किसी भी file को transfer कर सकत जहां से आप किसी भी चीज को ट्रांसफर करना चाहते हो आपको उसे ओपेंड कर लेना है तो मैं फाइल मेनेजर को ओपेंड कर लेता हूं और इसके बाद मैं यहां से किसी भी एक फॉटो को ट्रांसफर करके बता देता हूं कि कैसे आपको ट्रांसफर करना है तो यहां पर एक photo है ये flip card का photo है तो मैं इसे ओपर इस तरह से में tick लगा देता हूँ उसके बाद मैं यहाँ पर click करूँगा send send के ओपर and send के ओपör क्लिक कर देने के बाद आपको यहां पर कुछ options मिल जाएगा तो आपको यहां पर click करना है कि क्लिक करना है nearby share simply से आपको nearby share के ऊपर click कर देना है और nearby share के ऊपर click कर देने के बाद यहाँ पर बोल रहा है you are in aeroplane mode तो guys हमारा device अभी aeroplane mode में है तो हमें aeroplane mode को off करना होगा तभी हम इसे इस्तमाल कर सकते है तो चलिए मैं इसे off कर लेता हूँ और इसे off करने के बाद यहाँ पर कुछ चीजों को on करने के लिए बोल रहा है यहाँ पर लिखा हुआ है to share with devices nearby turn on Bluetooth location and Wi-Fi तो हमें Bluetooth location और Wi-Fi को अपने mobile में on करना है तो यहाँ से on के ऊपर क्लिक कर देते हैं और okay के ऊपर क्लिक कर देते हैं तो इस प्रकार से on हो जाएगा और आप जिस mobile में इस file को लेना चाहते हो उस mobile में आपको क्या करना है उस mobile में भी आपको उस mobile में भी आपको Wi-Fi location और Bluetooth इन तीन चीजों को आपको on करके रखना है जिस mobile में आप लेना चाहते हो file को और जिस mobile में आप जिस mobile से file आपको देना है उस mobile में भी आपको wifi location और bluetooth को आपको on करना है उसके बाद जो भी आपके सामने का device है उसमें एक notification आ जाएगा उसके बाद यहाँ पर आपको एक notification आजाएगा guys device nearby is sharing तो आपको यहाँ पर इसके उपर इस notification के उपर click कर देना है इसके उपर click कर देने के बाद यहाँ पर जिस mobile में आप transfer करना चाहते हो उस mobile का number यहाँ पर आ जाएगा तो आपको इसके उपर click कर देना है और इसके उपर click कर देने के बाद जो दुसरा mobile है उस mobile में accept करने का option आईगा तो आपको यहां पर accept के ऊपर click कर देना है guys accept के ऊपर click कर देने के बाद ये photo share हो जाएगा आपके दूसरे mobile में तो इस प्रकार से आप share कर सकते हो की इस फॉटो को और किसी भी file को आप share करना चाहते हो तो ठीक इसी तरह से आप share कर सकते हो तो यहां से मैं फिरिफायर के जो फाइल है उसे मैं आपको share करके दिखा देता हूँ तो इसको आपको यहां पर tick लगा देना है और उसके बाद आपको send के उपर click करना है send के उपर click कर देने के बाद आपको guys यहां पर click करना है nearby share तो ठेक उसी तरह से आप सेर कर सकते हूं nearby share के ऊपर क्लिक करके तो इस तरह से आप Slide कर सकते हो किसी फाइल को, किसी फोटों को nearby share के मदद से अंता करता हूं यह वीडियो आपको उचे लगा होगा यूसफूल लगा होगा इस वीडियो को लाइक करने आपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को सेयर कर देना ताकि वह भी जान सके वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद